आप देख रहे हैं कि मैं आज आपको अपनी किष्टन के लेंगे आया हूँ और मैं आपको देखाना चाहता हूँ कि मेरे किष्टन मेरे सामने अभी एक छोटा सा दूद्ध का गिलाश है और ऐसा को यह नहीं को एक गिलाश लूद लिए मुझे जो है यह देखना है कि कि यह चोटी लाइची का पॉंडर यह आपके सामने है चीनी और यह आदा कठा नियुक्त यह जरूर्ट पड़ेगी मिल्केक पादा है और दूद मैंने जैसे आपको बता दिया था कि यह गिलास आप में दूद ले रहा है और यह चीनी की जो क्वांटिटी आप देख रहे ह जैसे आपने टेस्ट करना है कि आपके सामने मिल्कुल दिखना है तूद को यह कि मैंने लगबक आता से पूना की लोग बूद लिया है और इसमें जो है यह मलाई जो है मैं डाल रहा हूं और इसको हलके से स्टर कर रहा हूं दूद का उबाला जो है जब तक ना आए इसको स्टर करते रही है कि दस मिनिट तक जब तक इसका जो कलर है दूद का ना चेंज हो जाए तो इसको आप जो है डाउनिश कलर हो जाएगा जब दूद का तब तक इसको हिलाते रहेंगे और मुझे पूर्ण विश्वास है कि मैं मिल्केक बनाने में काम्याब हूँगा यह अभी आप देख रहे हैं कि जो दूद है वो पूरी तरीके से बॉयल हो रहा है और इसको आप पहना घुमाते रहिए और जब तक जो है कलर जो है इसका चींज ना हो जाए तो इसको ब्र कि कलर जैसी चींज होता है मैं आपको फिर से दिखाऊए कि जो इसका क जलो खिरा की होने के बाद केर दो पाएगा उसको वह तो प्र चैनल हो गया है अब इसमें यह जो पोजिशन है इसमें आपको नीबू डालना है जो है आपको इसके बाद आपको नीबू डालने के बाद आपको इसको दो या तीर मिनट जो है इसको हिलाना बिल्कुल नहीं अब मैं कोशिश करूँगा नीबू इसको आदा चमस नीबू डालने के बाद जो है इसको आपनो तीन या चार सेगिन पांच सेगिन तक इसको आपने बुल्कुल हिलाना नहीं है जैसी के आपने देखा है मैंने नीबू डालने के पाद जो है इसकी पुजिशन की हो चुकी है इसकी क्वांटिटी जो है बिल्कुल कम रह गई है आज मैंने पहली दिफार क्राई किया था अगर अच्छा बनेगा तो मैं क्वांटिटी जो है दूर की और चीनी की या थो और यह पता नहीं अब देखो क्या बनता है रबडी बन जाएगा या फिर κά को देखने के बाद या फिर मैं कुछ नी बनेगा तो मैं इसकी आइसक्रीम द्हुत करा और ऑर और हैं चीनी ले ली है और मैं इसको जो है मैं अभी इसमें मिलाओं गार इसके ईसको तब तक ढूंड़ना है जब तक इसका कि इसका जो इसको चालब तेस्था करने के बाद मैं आपको बताऊंगा इसके बात मैं तो सूखता हूं कि इसमें का चमट गीवी डाल दो जिससे जो है ये इसमें थोड़ी सी स्मूजनेस आ जाए और यह देख रहे हैं बिल्कुल तेजी से आप इसको 10 या 15 मिनिट के लिए मैंने मैं इसको बूलना है तर्स मिनट तक के लिए इसको मुझे बूलना है और यह आप देख रहे हैं मैं रख्ता है कि अपनी शेप लेने लगा है मजा आ गया विल्कुल बजार्ज ऐसी कलर अब इसका हो चुका है आप सामने देख रहे हैं आप इसके अंदर मैं डालू है यह सामने चोटी एलाजी का पाउडर और यह चोटी एलाजी का पाउडर मिलाने के पात मैं आपसे करन मिलता हूं यह देखिए आपके सामने मैंने इसको एक फोते बर्तन में निकाल दिया है और यह बड़ा इसका कलर जो है बड़ा सुन्दरा आया है वो टेस्ट भी कलर के साथ है और मुझे तो लगता है मत्वुरा की पेड़े जो है उस तरी की से बन गया है चलो जो भी बनेगा मैं खाने कि बाद आपको बता हुगा